हेलो दोस्तों, स्वागत है सभी का मेरे यूट्यूब चैनल The Sanjay में। दोस्तों DSSSB की pedagogy की सीरीज चल रही है, जिसमें मैंने दर्शन से स्टार्ट किया है, जिसमें मैंने अब तक दो वीडियो शूट कर दी हैं। आज हम तीसरी वीडियो शूट कर रहे हैं। तो इससे पहले वाली वीडियो मैंने आपको दर्शन के पूरे भाग पढ़ा दिए थे, तो आस्तिक दर्शन और नास्तिक दर्शन, भारतीय दर्शन और पाश्चात्य दर्शन। आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे Sankhya Darshan की। Sankhya Darshan सबसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दर्शन है, इससे मोस्टली क्वेश्चन कहीं ना कहीं पुटअप होते होता है। समझेंगे Sankhya Darshan किसे कहते हैं। देखो सबसे पहले दोस्तों वो आपसे ये बात करेगा कि Sankhya Darshan के जनक कौन है। तो Sankhya Darshan के जनक आपको कपिल मुनि बताने हैं, यानी Sankhya Darshan के जनक कौन है, कपिल मुनि बताने हैं। फिर उसके बाद वो आपसे पूछेंगे कि Sankhya Darshan को कौन सा दर्शन कहते हैं, तो आपको बताना है Sankhya Darshan को सबसे प्राचीन दर्शन के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बात ये और हो सकती है, वो इस प्राचीन दर्शन का नाम ऐसे ही दे सकता है कि भारतीय, भारतीय षट दर्शनों में सबसे प्राचीन दर्शन कौन सा है, सबसे प्राचीन दर्शन कौन सा है, तो आपको मेरे दोस्तों बताना है Sankhya Darshan. यानी दो तरीके से क्वेश्चन पुटअप कर सकता है कि भारतीय दर्शन में प्राचीन दर्शन कौन सा है, तो आपको बताना Sankhya Darshan. भारतीय दर्शनों में सबसे प्राचीन दर्शन के जनक कौन है, तो दोस्तों आपको बताने है कपिल मुनि। अगर वो इस तरीके से न पूछे, वो आपसे ये कहता है कि भारतीय षट दर्शनों में सबसे प्राचीन दर्शन, इससे पहले वाली वीडियो में आपको षट दर्शन का मीन्स होता है छह दर्शन, यानी हमारे जो छह दर्शन है आस्तिक, उसमें जो सबसे प्राचीन दर्शन जो दोस्तों माना गया है वो कौन सा माना गया है, हमारा कपिल मुनि वाला Sankhya Darshan माना गया है। तो आपसे ये पूछे सबसे प्राचीन दर्शन के जनक कौन है, आपको कपिल मुनि बताने हैं। अब उसके बाद आपसे ये भी पूछ सकता है कि Sankhya Darshan को कौन सा दर्शन भी बोलते हैं, तो दोस्तों आपको बताना Sankhya Darshan को ज्ञान मीमांसा का दर्शन भी कहते हैं। Sankhya Darshan को किसका दर्शन भी कहते हैं, ज्ञान मीमांसा का दर्शन भी कहते हैं। और एक इधर मैंने यहाँ पर लिखा Sankhya Darshan को द्वैतवादी दर्शन भी कहते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा दोस्तों जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात होगी वो Sankhya Darshan के तत्वों की होगी। वो आपसे कंपलसरी कहीं ना कहीं पर क्वेश्चन पुटअप ये करता है कि Sankhya Darshan में कितने तत्वों की व्याख्या की गई है। देखो अब जो तत्व पुटअप करेगा दोस्तों तो वो दो तरीके से पुटअप करेगा। या तो आपसे ये पूछेगा Sankhya Darshan में मुख्य तत्व कितने हैं, तो आपको बताने दो। Sankhya Darshan में कुल तत्व कितने हैं, तो दोस्तों आपको बताने हैं पच्चीस तत्व हैं। कितने तत्व हैं, पच्चीस तत्व हैं। देखो Sankhya Darshan में जो दो मुख्य तत्व हैं दोस्तों वो कौन कौन से हैं उनको समझेंगे। तो पहला मैंने आपको बताया पुरुष और दूसरा मैंने बताया प्रकृति। यानी Sankhya Darshan में जो हमारे दो मुख्य तत्व हैं वो दो हैं, पुरुष और प्रकृति। अब पुरुष को हमने आत्मा या चेतन माना है या निष्क्रिय तत्व माना जाता है। अगर दोस्तों आपसे वो ये कहता है कि Sankhya Darshan में कौन सा तत्व आत्मा या चेतन माना जाता है, तो आपको बताना पुरुष।
आत्मा को कौन सा तत्व माना जाता, निष्क्रिय कि सक्रिय? तो दोस्तों आपको बताना है निष्क्रिय तत्व। अब ऐसे ही प्रकृति में प्रकृति को जड़ माना गया है और प्रकृति को कौन सा तत्व माना गया है दोस्तों, सक्रिय तत्व माना गया। लेकिन इनसे भी ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, क्योंकि प्रकृति में तीन तत्वों का होना कंपलसरी है, तीन तत्वों का होना कंपलसरी है, जो आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बताने हैं कि सतोगुणी, रजोगुणी और तमोगुणी। सत रज तम, ये सीटेट में भी पूछा गया, केंद्रीय विद्यालय संगठन में भी पूछा गया है, सुपर टेट और टेट में भी पूछा जाता है। यानी प्रकृति में कौन से तीन तत्व पाए जाते हैं, तो सत रज तम, यानी सतोगुणी, रजोगुणी और तमोगुणी पाए जाते हैं। अब ये जो कुल 25 तत्व हैं इनके बारे में डिफाइन करते हैं, क्योंकि आपसे ये बोला जाएगा कि हमारा जो शरीर है वो कितने तत्वों से मिलकर बना है, तो मोस्टली जो आपको बताते हैं गांव में जो भी सत्संग होते हैं वो कहते हैं कि 5 तत्वों से मिलकर बना होता है, लेकिन नहीं, हमारा जो शरीर है वो ऑल ओवर जो टोटल है वो कितने तत्वों से मिलकर बना है, तो दोस्तों आपको बताना है पा-, 25 तत्वों से मिलकर बना है। अब 25 तत्व कौन कौन से, वो इनको यहाँ पर देखेंगे। देखो पहला है पुरुष, प्रकृति, महत। महत को बोलते हैं बुद्धि, और महत का एक और नाम होता है दोस्तों मति, यानी मति या महत या बुद्धि। यानी पहला होगा पुरुष, प्रकृति, महत, मन, अहंकार। यानी देखो एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया और पांचवा ये हो गया। यानी पुरुष, प्रकृति, महत, मन और अहंकार। फिर उसके बाद ज्ञानेंद्रिय आएंगी, तो ज्ञानेंद्रिय हमारी कितनी दोस्तों, पांच हैं, आंख, नाक, कान, त्वचा, जीभ। पांच और पांच मिलके दोस्तों कितने हो रहे हैं, हो रहे हैं दस। फिर उसके बाद हमारी कर्मेंद्रिय आएंगी। कर्मेंद्रिय दोस्तों हमारी कितनी है, पांच है, मुख, हाथ, पैर, मल निष्कासन इंद्रियां और प्रजनेंद्रियां। यानी दस और पांच कितने हो गए दोस्तों हमारे, पंद्रह। फिर उसके बाद दोस्तों दस जस्ट आएंगे पंच तन मात्रा है, वो कौन कौन से, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध। पंद्रह और पांच कितनी हो गई दोस्तों, बीस। फिर उसके बाद जो हमारा आते हैं पंच महाभूत। कहते हैं ना अगर किसी का स्वर्गवास हो जाता है, किसी की डेथ हो जाती है, तो जब भी हम किसी को बताते हैं तो कहते हैं ना कि आज वो पंच तत्व में विलीन हो गए। तो ये पंच तत्व कौन से हैं दोस्तों हमारे, ये है आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। यानी इन पांचों तत्वों में हम जन्म लेंगे, इसी में रहेंगे, खाएंगे, पिएंगे, गृहस्थ चलाएंगे, वृद्धावस्था में जाएंगे, वृद्धावस्था में जाएंगे सॉरी, और उसके बाद इसी में मिल जाएंगे। वो हमारे ये पांच तत्व कहलाते हैं। इसी को कहते हैं कि हमारा जो शरीर है वो पांच तत्वों से मिलकर बना है। लेकिन दोस्तों अगर वो आपसे ये पूछे कि हमारा शरीर कुल कितने तत्वों से मिलकर बना है, तो दोस्तों आपको बताने हैं पच्चीस तत्व। कौन सा? पुरुष, प्रकृति, महत, अहंकार, मन, ज्ञानेंद्रियां, कर्मेंद्रियां, पंचतन मात्राएं और पंच महाभूत।
क्लियर है? अगर आपसे ये पूछे कि Sankhya Darshan में मुख्य तत्व कितने हैं, तो दोस्तों आपको बताने दो। कुल तत्व कितने हैं, तो आपको बताने पच्चीस। अब उसके बाद यहाँ पर एक बात ये आती है, ये जो मैंने लिखा है आपको, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिखा है कि सत्कार्यवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, तो Sankhya Darshan में सृष्टि के विकास के लिए। अगर वो आपसे ये पूछे सत्कार्यवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन क्यों किया गया है, तो आपको बताना है कि सृष्टि के विकास के लिए, सृष्टि के विकास के लिए, सृष्टि के विकास के लिए किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है, तो आपको बताना सत्कार्यवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है। Sankhya Darshan को सांख्य प्रवचन के नाम से भी जाना जाता है और श्रीमद् भागवत में Sankhya Darshan को तत्वगणक के नाम से भी जाना जाता है। तत्वगणक का मतलब ये होता है कि इसने तत्वों की गणना बताई है कि हमारे जो कुल तत्व हैं वो कितने हैं, पच्चीस तत्व हैं। अगर आपसे ये पूछे कि द्वैतवादी दर्शन किसको कहते हैं, तो आपको बताना Sankhya Darshan को। ज्ञान मीमांसा का दर्शन किसे कहते हैं, तब भी आपको बताना है Sankhya Darshan को। और सत्कार्यवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है, तब भी आपको बताना है Sankhya Darshan. लेकिन इनसे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आती है कि Sankhya Darshan में तीन प्रकार के दुखों का वर्णन किया गया है और तीन प्रकार के शरीर का वर्णन किया गया है। अगर आपसे ये पूछे कि Sankhya Darshan कितने प्रकार के शरीर का वर्णन करता है, तो दोस्तों आपको बताना है तीन प्रकार का है। अगर आपसे ये पूछे Sankhya Darshan में कितने प्रकार के दुखों का वर्णन किया गया है, तो आपको बताना है तीन प्रकार के दुखों का वर्णन किया गया है। अब इन तीन प्रकार के दुखों को समझेंगे। पहला जो दुख है दोस्तों वो है आध्यात्मिक दुख। आध्यात्मिक दुख कौन सा है, तो ऐसा दुख जो स्वयं से उत्पन्न होता है, ऐसा दुख जो स्वयं से उत्पन्न होता है, जो किसी के कहने पर ना हो, अंदर से ही हम किसी को देखकर जलने लगते हैं या अंदर से ही हमें ये कष्ट होने लगता है कि उसका कितना अच्छा हो रहा, हमारा नहीं अच्छा हो रहा, हमारा टेस्ट पास नहीं हो रहा, उसका टेस्ट पास हो रहा है। तो ये सो जब कौन सा दुख है हमारा, आध्यात्मिक दुख। अगर आपसे ये पूछे कि आध्यात्मिक दुख किसके द्वारा उत्पन्न होता है, स्वयं के द्वारा उत्पन्न होता है। स्वयं के द्वारा उत्पन्न होने वाला दुख कौन सा है, आध्यात्मिक दुख। दूसरे नंबर पर मैंने पढ़ा है अधिभौतिक दुख। अधिभौतिक दुख मीन्स वो होता है जो हमारे दूसरों से उत्पन्न होता है। मान लीजिए किसी ने इंजेक्शन लगा दिया, किसी ने थप्पड़ मार दिया, या किसी ने कुछ और कर दिया, किसी ने ईंट मार दी, या कोई एक्सीडेंट करके चला गया। यानी जब हमारे शरीर को किसी दूसरे के द्वारा दुख दिया जाता है तो उसको कौन सा दुख बोलते हैं, अधिभौतिक दुख कहते हैं। अब उसके बाद तीसरे नंबर पर मैंने आपको पढ़ाया है अधिदैविक दुख। अधिदैविक का मतलब होता है ऐसा दुख जो प्राकृतिक कारणों से उत्पन्न होता है, ऐसा दुख जो प्राकृतिक कारणों से उत्पन्न होता है। मान लीजिए तूफान आ गया, वर्षा हो गई, बाढ़ आ गई, भूकंप आ गया, ये जो इनके द्वारा हमें जो दुख मिलता है उसको कौन सा बोलते हैं, अधिभौत अधिदैविक दुख। दोस्तों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना।
ध्यान रखना कि Sankhya Darshan में कितने प्रकार के दुखों का वर्णन किया गया है, तो आपको बताना तीन प्रकार के दुखों का वर्णन किया गया दोस्तों। पहला आध्यात्मिक दुख जो स्वयं से उत्पन्न होता है, आधे भौतिक दुख जो दूसरों से उत्पन्न होता है, आधे दैविक दुख जो प्राकृतिक कारणों से उत्पन्न होता है या दैवीय कारणों से जो उत्पन्न होता है, उसको हम कौन सा दुख बोलते हैं? आधे दैविक दुख बोलते हैं। अब उसके बाद वो आपसे पूछेगा कि Sankhya Darshan में शरीर कितने प्रकार का होता है दोस्तों, तो आपको बताना तीन प्रकार का, सूक्ष्म शरीर, स्थूल शरीर और कारण शरीर। सूक्ष्म शरीर क्या होता है? मैंने आपको बताया कि मन, बुद्धि, अहंकार, यानी ये वाला जो शरीर होता है मन, बुद्धि, अहंकार से मिलकर बना होता है और मृत्यु के बाद भ्रमण करता है। अब आपने देखा होगा कभी-कभी कहते हैं ना कि भूत होते हैं, भूत होते या नहीं होते इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करें तो जिस व्यक्ति की कम आयु में अकस्मात से दुर्घटना हो जाती है, डेथ हो जाती है, एक्सीडेंट के द्वारा डेथ हो जाती है, उसके बाद जब तक उसकी जीवन आयु पूरी नहीं हो जाती तब तक वह भ्रमण करता रहता है। वो कौन सा शरीर कहलाता है? हमारा सूक्ष्म शरीर कहलाता है। यानी वह कौन सा शरीर है जो मरने के बाद भ्रमण करता है, तो आपको बताना है दोस्तों सूक्ष्म शरीर। स्थूल शरीर कौन सा होता है? ऐसा शरीर जो हमारा प्रत्यक्ष दिखाई दे रहा है, यानी जो आपको ये प्रत्यक्ष दिखाई दे रहा है ये कौन सा शरीर है? हमारा स्थूल शरीर है। और ये किन किन से मिलकर बना है? तो ये ज्ञानेंद्रियां और कर्मेंद्रियों से मिलकर बना है। उसके बाद आता है हमारा थर्ड नंबर पर कारण शरीर। कारण शरीर को दोस्तों मैंने बताया है संस्कारी शरीर, यानी जब हमारे छोटे भाई बहन या भतीजे होते हैं, बेटा बेटी होते हैं, तो हम उसको जैसी आदतें सिखाएंगे, जैसे संस्कार देंगे, वो वैसा ही बनेगा और बाहर जाकर वो आपको रिप्रेजेंट करेगा। अगर आपने अपने छोटे भाई बहन को गाली गलौज वाले संस्कार दिए तो बाहर जाकर वो गाली गलौज करेगा। अगर उसे अच्छी आदतें दी हैं, हर किसी से वो नमस्ते कर रहा है हाथ जोड़कर, तो वो वैसा करेगा। यानी कारण शरीर वो शरीर होता है जो एक छोटे बालक में संस्कार दिए जाते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपको ये dukh ke prakar और sharir ke prakar. अगर आपसे ये पूछे कि Sankhya Darshan में ज्ञान कितने प्रकार का है, ज्ञान के कितने भेद हैं, तो दोस्तों आपको बताना है दो भेद हैं, पदार्थ ज्ञान, पुरुष और प्रकृति का ज्ञान। यानी पदार्थ का क्या मतलब है और पुरुष और प्रकृति को जानने के लिए इनको रखा गया है। अगर दोस्तों आपसे ये पूछे कि Sankhya Darshan में विधि कितने प्रकार की है, तो आपको तीन विधि बतानी है। पहला प्रत्यक्ष विधि, दूसरा अनुमान विधि और तीसरा शब्द विधि। ये है दोस्तों Sankhya Darshan. अब भारतीय षट दर्शनों में सबसे प्राचीन दर्शन कौन सा है वो आपको बताना है Sankhya Darshan. Sankhya Darshan के जनक कौन है?
वो आपको बताने कपिल मुनि। Sankhya Darshan में कुल तत्व कितने हैं? वो आपको 25 बताने। मुख्य तत्व कितने? दो हैं। कौन कौन से? पुरुष और प्रकृति। ये मैंने आपको पूरे 25 तत्व बता दिए हैं। ये है दोस्तों Sankhya Darshan. दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में भी शेयर करें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। DSSSB की 100 मार्क्स का जो पार्ट बी है उस पेडागोजी को पढ़ाने का पूरी जिम्मेदारी मेरी है। पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपको सरल से सरल भाषा में समझाने की और अच्छे से अच्छे कॉन्सेप्ट क्लियर कराने की। बस आप सपोर्ट करें और चैनल पर बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।